वीडियो में एनालिसिस करेंगे JP ASSOCIATES के बारे में। प्रीवियसली अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक अच्छा हम लोग को मूव देखने मिल रहा था, लेकिन आज के दिन स्टॉक करीब पाँच परसेंट नीचे की तरफ गिरावट दिखा है। क्लोजिंग है नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे के आसपास। तो इस लेवल से क्या स्ट्रैटेजी होना चाहिए JP ASSOCIATES को लेके, ऊपर की तरफ स्टॉक क्या मूव दिखाएगा या फिर फिर से हम लोग को एक नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड कंटिन्यू होते हुए दिखेगा, बात करते हैं। अगर सपोर्ट की बात की जाए तो स्टॉक में जस्ट नीचे की तरफ एक सपोर्ट है जो कि नौ रुपये पचास पैसे का लेवल है। दूसरा सपोर्ट है जो कि नौ रुपये के पास है और तीसरा सपोर्ट है जो कि आठ रुपये के पास है। तो अगर आपने शॉर्ट टर्म के हिसाब से JP ASSOCIATES में इन्वेस्ट करके रखा है, उनका stop loss must be around नौ पचास से लेकर करीब नौ रुपये के आसपास होना चाहिए। लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट करके रखे उनका स्टॉप लॉस होना चाहिए आठ रुपये के पास, क्योंकि जब तक स्टॉक आठ रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक में कोई दिक्कत की बात नहीं, एक अच्छा ऊपर की तरफ मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसे स्टॉक आठ रुपये के नीचे निकलेगा, मे भी हो सकता है स्टॉक फाइव रुपीज़ तक का भी फॉल दिखा सकता है, क्योंकि बहुत टाइम से देखेंगे तो स्टॉक हम लोग एक लोअर लो टाइप का पैटर्न फॉर्मेशन करते हुए दिख रहा था, लेकिन अभी देखेंगे तो स्टॉक एक हायर हाई टाइप का पैटर्न कंटिन्यू करते हुए दिख रहा था। तो यहाँ से जब भी दस रुपये के ऊपर स्टॉक निकलता है, पहला टारगेट निकल के आएगा जो कि अराउंड बारह पचास से लेकर पंद्रह रुपये तक का होगा। दूसरा टारगेट लॉन्ग टर्म के हिसाब से बीस रुपये से ज़्यादा तक का एक्सपेक्ट कर सकते हैं JP ASSOCIATES में विद प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।